Hi guys, so welcome back to another video. I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है डेट 14 जुलाई एंड आज संडे है और आज ना स्टॉक का अपडेट है ना Mutual fund का अपडेट है, बट आज गाइस जैसे वीकली करते हैं आज तीनों फंड्स का अपडेट करेंगे, प्लस स्टॉक्स का भी बता दूंगा कितना क्या चल रहा है, कितना हुआ है वीकली अभी तक। तो ये एक वीकली रिव्यू भी करते रहता हूँ मैं, सो that you know जो भी uh, एक वीडियो में लाइक you know mutual fund में एक आइडिया लेना चाहते हैं फंड्स के हिसाब से स्मॉल कैप में खास करके, तो एक एजुकेशनल पर्पस के लिए आपको एक आइडिया मिलते रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। बाकी जो लोग वीडियो पे पहली बार आ रहे हैं गाइज, मैं mutual fund portfolio, stock portfolio का डेली बेस पे रिव्यू करता हूँ। मेरा गोल है, फर्स्ट गोल है मेरा वन करोड़ अमाउंट रीच करने का, और उसके अलावा मेरे दो गोल्स भी है, twenty lakh and three lakh fifty thousand. तो मैं जितना हो सके उतना इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, लास्ट एक साल से कर रहा हूँ गाइज इन्वेस्टमेंट। अभी करते करते आप मेरे देखेंगे वीडियोस तो मैं काफ़ी ऑलमोस्ट ट्वेल्व लैक्स तक के अराउंड अमाउंट डाल चुका हूँ स्टॉक्स और Mutual fund मिला के सब। तो अभी ट्वेल्व लैक्स और थर्टीन लैक्स के बीच में अराउंड कर चुका हूँ मैं। तो अभी फ़िलहाल वीकली गाइज ये करें तो अभी पहला सबसे पहले देखिए मेरा फंड तो Nippon India small cap fund है। इसमें मैंने गाइज अक्टूबर से स्टार्ट किया था, इसमें अभी नाइन मंथ्स कंप्लीट हो चुके हैं। अभी नेक्स्ट मंथ टेन मंथ्स होगा, बट अभी फिलहाल नाइन मंथ्स के हिसाब से आप देखेंगे गाइस तो thirty eight point seven one percent का रिटर्न है। Three lakh thirty five thousand one hundred and five rupees के अराउंड इन्वेस्ट किया है और four lakh sixty four thousand eight hundred and twelve rupees के अराउंड अभी करंट वैल्यू है। और उसके बाद आप देखेंगे गाइस तो यहाँ पे इसका एक्स आई आर आर कितना दिखा रहा है, seventy one point eight zero percent. तो अभी उस हिसाब से देखेंगे तो अभी ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। बाकी आगे ये कैसा करेगा लॉन्ग टर्म पे मैं आपको ऐसे डेली बेस पे अपडेट देते रहूंगा, प्लस ऐसे वीकली भी अपडेट देते रहूंगा, तो एक एजुकेशन पर्पस के लिए आपको एक आइडिया मिलते रहेगा। बाकी उसके बाद देखेंगे गाइस तो कोटक स्मॉल कैप फंड है, three lakh ten thousand seven hundred rupees around amount डाल चुका हूँ इलेवन मंथ्स में, forty one point one six percent का रिटर्न दिया है। काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है कोटक स्मॉल कैप मेरा। और अभी देखेंगे इसका एक्स आई आर आर तो sixty point three nine percent के अराउंड दिखा रहा है। देखते हैं अभी, बट अब वो अभी नेक्स्ट मंथ में ये अगस्त में हो जाएगा एक साल कंप्लीट मुझे ये फंड्स को, कोटक स्मॉल कैप को। ओवरऑल मुझे गाइज एक साल के ऊपर हो चुका है, मतलब यही मंथ में एक साल हुआ है। लास्ट मंथ यही जुलाई में स्टार्ट किया था मैंने चार तारीख से, आज फोर्टीन जुलाई है, तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हो कि ओवरऑल एक साल के ऊपर थोड़ा दिन और हो चुका है, एक साल दस दिन अराउंड। तो फिलहाल अभी देखेंगे तो कोटक में इलेवन मंथ्स हो चुका है, ठीक है। इसमें मैंने अगस्त से चालू किया था इन्वेस्टमेंट, तो forty one point sixteen percent is मतलब <laughs> क्या बोलूँ मैं अभी, अच्छा ही है बहुत।
बाकी उसके बाद है Axis small cap fund 33.91 percent है। इसमें one lakh seventy six thousand three hundred and thirty nine rupees के अराउंड अमाउंट डाला था। 33.91 परसेंट दिखा रहा है। इसमें एक साल के ऊपर हो चुका है गाइस। इसमें मैंने सबसे पहला इन्वेस्टमेंट किया था जुलाई में, चार जुलाई से, और अभी आज एक साल दस दिन अराउंड हो चुका है समथिंग, तो 33.91 परसेंट दे रहा है, जो कि अच्छा है गाइस। मैंने तो 15 परसेंट मिनिमम एक्सपेक्ट किया था, ये डबल ही दिया उसके कंपेयर में, तो ओवरऑल तो मैं सेटिस्फाइड हूँ रिटर्न से। 45.78 का परसेंट का एक्स आई आर आर दिखा रहा है। बाकी गाइस देखो, मैं ऐसे डेली बेस पे देते रहता हूँ, फिर जो भी Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लॉन्ग टर्म पे आपको चैनल से कुछ ना कुछ आइडिया मिलते रहेगा। Stocks portfolio का, तो ये मेरा Stocks portfolio है, इसमें मैंने ये मंथ में डाला हूँ one lakh twenty nine thousand two hundred and three rupees. इसमें अभी ये मंथ में डाला है जुलाई में, और फोर पॉइंट सिक्स परसेंट का रिटर्न दिखा रहा है, तो five thousand nine hundred and forty eight, तो ओवरऑल अच्छा दिखा रहा है इसमें भी। थोड़ा चैनल का भी रिव्यू कर लेते हैं। Four thousand one hundred and ninety subscriber हो गए हैं गाइज। चैनल को सपोर्ट दिखाओ, ये साल टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर का टारगेट है मेरा। और अभी गाइज जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लो। मैं लॉन्ग टर्म पे ऐसे ही डेली बेस पे अपडेट डालता हूँ, तो आपको चैनल से कुछ ना कुछ आइडिया मिलते रहेगा। बाकी जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब है गाइज, आप लोग Instagram, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर कर दो। अभी आप देखेंगे तो टोटल अमाउंट इन्वेस्टेड अमाउंट है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये मेरा दूसरा स्टॉक portfolio है, इसमें मैंने टू लाख फिफ्टी थाउजेंड डाला हूँ। इसमें पहले मैंने स्टार्ट किया था अप्रैल से गाइज, तो around two lakh twenty thousand मैंने डाला था टोटल, अप्रैल से चालू करके मैंने ये जुलाई मंथ तक टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड डाला था। फिर मैंने उसमें से ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी से ट्वेंटी टू थाउजेंड के बीच में मैंने प्रॉफिट बुक करके वापस से री इन्वेस्ट किया इसमें। तो फिर और ये मंथ में अभी पूरा टोटल मैंने ढाई लाख रुपए डाल दिया है। अब देखते हैं, अभी फिलहाल eight point one three percent दिखा रहा है टोटल रिटर्न, जो कि अच्छी है, अच्छा है काफ़ी। बाकी देखते हैं अभी ये जब तक मैं होल्ड करता हूँ शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म जब तक भी, तो आपको इसका भी डे टू डे बेस पे अपडेट दूंगा। तो इसमें भी एक एजुकेशन पर्पस के लिए आपको एक आइडिया मिलते रहेगा स्टॉक्स। आखिरी Mutual Fund portfolio, इसमें twenty five thousand four hundred and twenty eight amount invest किया हूँ। मई मंथ से इसमें इन्वेस्टमेंट किया था, तो इसमें मई मंथ से स्टार्ट किया था तो फोर पॉइंट एट सेवन का टोटल रिटर्न है। To twenty six thousand six hundred and sixty six rupees amount दिखा रहा है अभी। तो ओवरऑल गाइज यू नो ये मेरे दो Mutual Fund portfolio है और दो स्टॉक portfolio है। इनका कमेंट है करोड़पति इन twenty thirty five. <laughs> I hope यार जिससे भी जल्दी हो जाए, बट एनी विच वे यहाँ तक भी देखते हैं अब कब तक होता है। तो गाइज फिर वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। एंड गाइज ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ, ज़्यादा दिखाओ गाइज, लेकिन कभी भी कम मत दिखाना। और ये साल गाइज टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर का टारगेट है, कोशिश करो गाइज ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो। और बाकी अपना ख्याल रखो, ध्यान रखो। Bye and take care.